सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार लेट wifistudy 2.0 पे। भाई सुबह अपन लेट्स क्रैक बैंक एग्जाम पे आते हैं। तो अभी तो दोस्तों मेरे स्केड्यूल को आप देख लें एक बार, पहले एक नज़र सरसरी निगाह से। सुबह साढ़े पाँच बजे लेट्स क्रैक बैंक एग्जाम पे और शाम को पाँच बजे wifistudy 2.0 यूट्यूब चैनल पे। ये दो तो यूट्यूब की क्लास हो गई। दो ऐप पे मेरी फ्री क्लास होती है, एक हो रही है आपकी तीन बजे जिसमें हम लोग मई का रिवीजन करें जो आपकी एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और दूसरा आपका हो गया रात को दस बजे, रात को दस बजे हो गया दोस्तों दूसरा, ठीक है, ये दो हो गए आपके, ठीक है। रात को दस बजे फाइनेंशियल करंट अफेयर की क्लास हो रही है, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। यहाँ अब हम लोग रैपिड फायर चल रहे हैं क्योंकि एग्जाम है अगले हफ्ते में, इसलिए अब यहाँ पे हम लोग कॉन्सेप्ट नहीं लेके चलेंगे, यहाँ हम लोग rapid fire financial current affair लेके चलेंगे, क्योंकि भाई फाइनेंशियल करंट अफेयर ज्यादा से ज्यादा कवर होना चाहिए, यही तो मकसद है, है ना, कि क्योंकि फाइनेंशियल करंट अफेयर ही ज्यादा आते हैं अपने एग्जाम में। तो दोस्तों इसके बाद शाम को सात बजे कॉन्सेप्ट की क्लास रखी है प्लस पे, प्लस कोर्स मैंने लॉन्च किया हुआ है। शाम को सात बजे गेम चेंजर बैच है दोस्तों बैंकिंग अवेयरनेस के, उन्हीं टॉपिक्स को कवर किया जा रहा है जिसमें अपडेट्स आए हैं, जो चेंजेस हुए हैं, जिसके बेसिक कॉन्सेप्ट से लेके एडवांस तक हम लोग पढ़ रहे हैं। जैसे कल हम लोग ने पढ़ा कोऑपरेटिव बैंक्स, कैसे घोटाला हुआ, कैसे शुरुआत हुई थी इसकी, क्या-क्या चीजें हुई, क्या-क्या परिवर्तन हुए, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज में पीसीए इंपोज्ड हुआ, आखिर क्या एनबीएफसी कहलाता है, एनबीएफसी के लिए क्या चार टीयर बने, basic layer, middle layer, upper layer, top layer, सभी चीजों पर चर्चा हुई। इंटरनल ऑम्बड्समैन से लेकर डीआईसीजीसी तक बहुत सारी चर्चाएं यहाँ पे कॉन्सेप्ट वाइज चल रही हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग चैप्टर वाइज चीजों को पढ़ रहे हैं, कॉन्सेप्ट वाइज पढ़ रहे हैं। तो प्लस Subscription, इसका जो लिंक भी मैंने ग्रुप में दिया हुआ है अपने टेलीग्राम ग्रुप में, जी जी ए बाई Piyush sir में, उसमें अपने आप को इनरोल कर लीजिएगा आप लोग। पीडीएफ लिंक कंटेंट सभी चीजें यहाँ प्राप्त हो जाती हैं। और दोस्तों इसका जो है डिस्क्रिप्शन में या एरो दबा के नीचे जाएंगे तो मेरा टेलीग्राम का एड्रेस भी मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे लाइव चैट में मेरे ऐप का फॉलो करने का ऑप्शन भी मिल जाएगा। दोस्तों प्लस Subscription लेने पे इस समय जो है आपको बहुत सारे बैचेस और टेस्ट सीरीज मिल रहे हैं, अनलिमिटेड एक्सेस मिल रहा है दोस्तों। अभी प्राइसेस एक जून से बढ़ने वाले हैं दोस्तों, बीस परसेंट प्राइसेस बढ़ जाएंगे, तो सीधे सीधे तीस परसेंट का फायदा है। PSR10 पे दस परसेंट डिस्काउंट और बीस परसेंट प्राइस बढ़ने वाला है। तो अभी ही ले ले, अगर लेना है तो लेट करके अपने पैसे का नुकसान करने का कोई फायदा नहीं, लेना तो है ही क्योंकि सारे टीचरों का एक्सेस है, जो भी थे है और जो आएंगे उनका भी एक्सेस आपको मिल जाएगा।
जितने एग्जाम थे हैं और आएंगे उनका भी स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिल जाएगा। Test analysis, test study material, सारी चीजें यहाँ पे आपको अवेलेबल है दोस्तों। आप अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं, आप जो है रेस हैंड करके अपने टीचर से बात कर सकते हैं। <clears throat> दोस्तों यहाँ पे आपको तीन सौ चौवन रुपए पर मंथ, तीन सौ चौवन रुपए पर मंथ प्लस की कॉस्टिंग आती है दोस्तों आपकी साढ़े आठ हजार रुपए। PSR10 code use करने पे आपको डिस्काउंट भी मिल जाता है। वहीं आइकोनिक जिसमें कि आपको प्रेफरेंस मिलता है प्लस के ऊपर, उसकी कॉस्टिंग आपकी चार सौ सत्रह रुपए पर मंथ यानी दस हजार रुपए। PSR10 code use करने पे इस पे भी आपको बम्पर डिस्काउंट मिल जाता है। कुछ भी इनअप्रोप्रिएट लगे तो दोस्तों आप रिपोर्ट कर सकते हैं। पीयूष सिंह नाम से आप दोस्तों मुझे फॉलो कर सकते हैं बैंक एग्जाम कैटेगरी पे। लाइव चैट में भी ऑप्शन होगा, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक होगा। जीए बाई पीयूष सर से भी आप मुझे सीधे डायरेक्ट जो है इस टेलीग्राम ग्रुप से भी आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। आइए दोस्तों शुरू करते हैं। अप्रैल 2022 में पश्चिम बंगाल में आयोजित हुआ Bengal global business summit. Bengal global business summit में छठे संस्करण में कौन से पॉइंट सही हैं? इस समिट के दौरान जो है वेस्ट बंगाल की सेवन यूनिवर्सिटीज ने पंद्रह एमओयू पे हस्ताक्षर किए हैं international and national higher education institutions के साथ। कोलकाता यूनिवर्सिटी ने दोस्तों एमओयू साइन किया है लंदन यूनिवर्सिटी कॉलेज के साथ ज्वाइंट रिसर्च करने के लिए, ठीक है। इसी समिट के दौरान शिल्प साथी पोर्टल भी लॉन्च किया गया under industry session export facilitation and self help groups along with a book on GI tag product from products from West Bengal. West Bengal के जितने जीआई टैग प्रोडक्ट हैं उस पर एक किताब भी जारी की गई दोस्तों। तो ये बिल्कुल सही है, बंगाल ग्लोबल बिजनेस समिट में बहुत सारे जो है एग्रीमेंट हुए हैं, बहुत सारे जो है भारत के इंडस्ट्रियलिस्ट और दुनिया भर के इंडस्ट्रियलिस्ट इसमें जो है शामिल भी हुए। यहाँ पे आप देख सकते हैं दुनिया के पांचवें अमीर आदमी गौतम अदानी जी को भी आप यहाँ पे इस समिट में देख सकते हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं गौतम अदानी जी और ममता बनर्जी जो है कैसे जो है यहाँ पे इनका बीपी बहुत हाई हो जाता है, इसीलिए ऑक्सीमीटर पे पूरा चेक करती रहती हैं कि बीच में बीपी हाई ना हो जाए, लो हो जाता चिल्लाने लगती हैं। तो दोस्तों जो है यहाँ पे <clears throat> शिखर सम्मेलन के दौरान जो है वर्ल्ड बैंक को World Bank received investment, West Bengal received investment proposal of 3.42 lakh crore, तीन लाख बयालीस हजार करोड़ का निवेश प्राप्त हुआ है। एक सौ सैंतीस समझौते दोस्तों एमओयू पर यहाँ पे सिग्नेचर हुआ है। अभी दोस्तों बंगला एकेडमी अवार्ड भी प्राप्त हुआ है कविता बीटान का, इन्होंने एक बुक लिखी है जिसमें 946 कविताएं इन्होंने दोस्तों जो है लिखी है। छह सौ छियालीस, नौ सौ छियालीस कविताओं का एक बुक है जिसके लिए ममता बनर्जी जी को अभी बंगला एकेडमी अवार्ड का अवार्ड भी मिला। दोस्तों मैंग्रोव जंगल के लिए बहुत अच्छा काम करते हैं आदित्य ठाकरे जी, जिसकी वजह से दोस्तों इनको जो है सीओपी 26 में जो है जलवायु का एक बहुत बेहतरीन अवार्ड भी दिया गया, ग्लासगो स्कॉटलैंड यूके में, महाराष्ट्र को। तो दोस्तों ये इतना अच्छा काम करते हैं कि दुनिया भर की कंपनियां भी इनके साथ जो है भागीदारी कर रही हैं। जैसे एप्पल कंपनी ने दोस्तों यहाँ पे मैंग्रोव इकोसिस्टम की रक्षा के लिए अप्लाइड इन्वायरमेंटल रिसर्च फाउंडेशन और कन्वर्ज कंजर्वेशन इंटरनेशनल के साथ जो है भागीदारी की है दोस्तों। कहाँ पे की है? तो यही रायगढ़ महाराष्ट्र में की है। कहाँ की है? मैंग्रोव के आप ये जंगल देख रहे हैं तो दोस्तों ये जो है यहाँ पे किया है, ठीक है। ये मैंग्रोव के जंगलों के लिए दोस्तों ये जो है एप्पल का सिंबल भी आपको दिख रहा है। तो महाराष्ट्र के रायगढ़ में जो है दोस्तों यहाँ पे किया गया है ये एग्रीमेंट। एप्पल 20 करोड़ डॉलर का जो है रिस्टोर फंड का हिस्सा भी है। तो महाराष्ट्र दोस्तों बहुत ही बेहतरीन काम कर रहा है। अभी डावोस में जो है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम सबमिट हुआ, वहां भी दो तीस हजार करोड़ का इन्वेस्टमेंट लेके आया, कई कंपनियों के साथ टाई अप हुआ है। दोस्तों 5 से 12 साल के आयु वर्ग के बच्चों के लिए भारत में आपातकालीन यूज का जो है अनुमति दिया जाने वाला जो है पहला टीका कौन सा है? 5 से 12 साल के बच्चों को कौन सा टीका लगेगा? न तो कोवैक्सीन लगेगा, न तो कोविशील्ड लगेगा। Covaxin Serum Institute of India, Cyrus Poonawalla Padma Bhushan. Covishield Bharat Biotech, Suchitra Ella, Krishna Ella Padma Bhushan, ये दोनों को नहीं मिला है, जबकि साइरस पूनावाला तो दुनिया के सबसे अमीर आदमी है। 5 साल से 12 साल की आयु में कॉर्बोवैक्स को मिला है दोस्तों, जो भारत बायोलॉजिकल का है और हैदराबाद की कंपनी है। ये भी भारत बायोटेक की तरह बायोलॉजिकल ई भी जो है ये हैदराबाद की ही कंपनी है, ठीक है। तो दोस्तों drug controller general of India ही ये जो है कि अनुमति देता है, और drug controller general of India कौन है हमारे देश के, ये आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, जो है वो है वीजी सोमानी। कौन है भैया? वीजी सोमानी है, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत अच्छा, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। Who is selected as the new global peace ambassador?
in India International Conclave. तो दोस्तों नए वैश्विक शांति राजदूत के रूप में बबीता सिंह जी को चुना गया। किसको चुना गया भैया? बबीता सिंह जी को चुना गया है। <clears throat> ठीक है, इंडिया इंटरनेशनल कॉन्क्लेव में शिक्षा, खेल और कला और संस्कृति और कूटनीति के माध्यम से शांति को बढ़ावा देने में उनके काम के लिए नए वैश्विक शांति राजदूत के रूप में, ग्लोबल पीस एम्बेसडर के रूप में इन्हें चुना गया। दोस्तों छठे एंटरप्रेन्योर लीडरशिप के अवार्ड को किसे दिया गया है? छठे एंटरप्रेन्योर लीडरशिप अवार्ड दोस्तों Indo American chamber of commerce के द्वारा किसे दिया गया है? Indo American chamber of commerce has selected Vivek Lal for prestigious entrepreneur leadership award in appreciation of his contribution in the defence sector. Vivek Lal is in an Indian American chief executive of General Atomic Global Corporation. General Atomic Global Corporation के दोस्तों जो है ये जो है सीईओ हैं, याद रखिएगा। दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी जी ने नौवें सिख गुरु तेग बहादुर जी की कौन सी जयंती पर एक स्मारक सिक्का और डाक टिकट जारी किया है? तो दोस्तों गुरु तेग बहादुर जी सिखों के नौवें गुरु थे और दोस्तों 400वीं जयंती इनकी बड़ी धूमधाम से मनाई गई। जीटीबी नगर दोस्तों जो मेट्रो स्टेशन है उसका भी नाम फुल फॉर्म गुरु तेग बहादुर ही है। गुरु तेग बहादुर ही पूरा नाम उस मेट्रो स्टेशन का रख भी दिया गया। दोस्तों इस अवसर पर इन्होंने दिल्ली के लाल किले में 400वें प्रकाश वर्ष समारोह के अवसर को बड़ा धूमधाम से मनाया, राष्ट्र को संबोधित किया, गुरु तेग बहादुर जी के बलिदान को याद किया, जो अपनी संस्कृति की गरिमा के रक्षा के लिए औरंगजेब के अत्याचार के खिलाफ खड़े थे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं लाल किला पीछे दिख रहा है और इन आतताइयों ने किस तरीके से गुरु तेग बहादुर जी को जो है यातनाएं दी, लेकिन फिर भी वो झुके नहीं। और दोस्तों ये लाल किला जिस, जिसमें इसके आतताइयों का नाम जो है इतिहास में धूमिल हो गया, मिट गया, आज उनको गालियां देने के लिए बस यूज किया जाता है कि औरंगजेब ने काशी विश्वनाथ मंदिर तोड़ा, सोमनाथ मंदिर तोड़ा। ये गुरुओं के साथ ऐसा अत्याचार किया दोस्तों। इन आतताइयों ने जो है कभी चमड़ी उधेड़ी, कहीं बच्चों को चुनवाया, कहीं कढ़ाई में तला, कहीं जो है दोस्तों आरे में काटा।
जितनी भी यातनाएं करी लेकिन ये कभी नहीं झुके। आज वही लाल किला गुरु तेग बहादुर जी के जो है इस जो है समारोह से रंगीन हो गया। गुरु तेग बहादुर जी के जो है जीवनी का चित्रण इस लाल किले पे लाइट शो के द्वारा किया गया दोस्तों। तो जो सच्चाई होती है वो 400 साल बाद भी प्रकट होती है दोस्तों, इन्हीं इमारतों पर प्रकट होती है, वो उभर के आ जाती है। कोई चाहे लाख दफन करे इतिहास में, जो दफन नहीं हो सकता तो नहीं हो सकता। और जिन जो अपने आप को अमर दिखा रहे थे ये सब इमारतें बना के, आज उनका नाम लेवा कोई नहीं है। आज उनकी वंशज पंचर की दुकान पे बैठ रही है। तो दोस्तों ये गुरु तेग बहादुर जी हैं जिनके आज शिष्य पूरी दुनिया में राम रोशन कर रहे हैं। दोस्तों when was the international day of multilateralism and diplomacy for peace observed? शांति के लिए बहुपक्षवाद और कूटनीति का अंतरराष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों शांति के लिए बहुपक्षवाद और कूटनीति का अंतरराष्ट्रीय दिवस 24 अप्रैल को मनाया गया। दोस्तों किस दिन मनाया गया? 24 अप्रैल को मनाया गया। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। दोस्तों कृषि पर राष्ट्रीय सम्मेलन खरीफ अभियान 2022 में सरकार ने हाल ही में फसल वर्ष 2022-23 जुलाई 2022 जुलाई 2023 के लिए कितने रुपए का जो है ये फूड ग्रेन प्रोडक्शन का टारगेट रखा है? फूड ग्रेन प्रोडक्शन का टारगेट इस साल का कितना रखा गया है? तो दोस्तों ये रखा गया 328 मिलियन टन। राष्ट्रीय कृषि सम्मेलन खरीफ अभियान दोस्तों इसे जो है नई दिल्ली में चलाया गया, पूसा परिसर में। पूसा परिसर दोस्तों एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट को कहा जाता है। वैसे तो पूसा बिहार में है, लेकिन जब बिहार में भूकंप आया था अंग्रेजों के ज़माने में तो इस पूसा कैंपस को दिल्ली शिफ्ट कर दिया गया था। अब पूसा बिहार में है, लेकिन आज भी एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट को, रिसर्च इंस्टीट्यूट को पूसा कैंपस ही बुलाया जाता है। आज भी पूसा कैंपस ही बुलाया जाता है। देखिए पूसा कैंपस, जबकि पूसा बिहार में है, अब पूसा कैंपस अब नया जो है दिल्ली में है। तो नेशनल एग्रीकल्चर जो सेंटर है दोस्तों वो कहाँ पे है? वो पूसा में ही है। ठीक है, क्लियर है। National agriculture science centre.
नरेंद्र सिंह तोमर जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर है दोस्तों, ये कहाँ से आए हैं? तो ये जो है आए हैं महा मध्य प्रदेश के भिंड से, भिंड से चुन के आए हैं। नरेंद्र सिंह तोमर जैसा ही नाम आपको उनका भी लगेगा जो है पान सिंह तोमर का, वो भी भिंड मुरैना के ही थे, उनके ऊपर तो मूवी भी बनी है, ठीक है दोस्तों। हाल ही में किस संगठन ने Gujarat international finance tech city international finance service centre यानी गिफ्ट और आईएफएससी की बात हो रही है जो गांधीनगर में है। गिफ्ट सिटी एक स्पेशल इकोनॉमिक जोन है और इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर जो है वहां पे बनाए गए हैं। इसमें एक इंटरनेशनल सस्टेनेबिलिटी platform लॉन्च करने की घोषणा की गई है। किसके द्वारा इंटरनेशनल सस्टेनेबिलिटी platform लॉन्च करने की घोषणा की गई है? तो दोस्तों एनएससी के द्वारा की गई है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने यहाँ पे दोस्तों इंडिया इंटरनेशनल एक्सचेंज ओपन किया, इंडिया इंटरनेशनल एक्सचेंज ओपन किया था बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने। और दोस्तों यहाँ पे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ने आईएफएससी ओपन किया था। ये आईएफएससी अलग है और एक आईएफएससी ए भी है दोस्तों यहाँ पे, आई आईएफएससी ए आईएफएससीए जो है यहाँ की रेगुलेटिंग अथॉरिटी है, जिसकी शुरुआत 27 अप्रैल 2020 को हुई थी और जिसके प्रथम अध्यक्ष इंजेटी श्रीनिवास हैं। गांधीनगर में ये गुजरात का गिफ्ट सिटी है दोस्तों, जहां न्यू डेवलपमेंट बैंक ये जिसे कि ब्रिक्स बैंक कहते हैं, वो अपना सेंटर भी ओपन करने जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे आप लोग को ये बताना है कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के हेड कौन है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के हेड तो अभी अभी बने हैं एस एस मुंद्रा, ये तो आपको पता है कि बीएसई और एमएस एमएसएमई का टाई अप तमिलनाडु के साथ हुआ, एनएससी और एमएसएमई का टाई अप तेलंगाना के साथ हुआ। लेकिन एनएससी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज इसके हेड कौन है? दोस्तों बसंत कह रहे हैं ये क्वेश्चन हमें नया नया लग रहा है, क्योंकि भाई तुम एग्जाम दे के आ गए हो, सब भूल जाओगे। आज एसएससी सीएचएसएल का एग्जाम जो है बसंत दे के आए हैं तो अब इनको सब भूल जाएगा। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के हेड कौन है? तो दोस्तों यह Bharat, this will be the India's first ESG platform. ये भारत का पहला ईएसजी platform है। ईएसजी का फुल फॉर्म अभी एक एग्जाम में आया था, इन्वायरमेंटल सोशल एंड गवर्नेंस। जैसे कुछ दिन तक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल बहुत हावी रहा ये टर्म दुनिया पे, वैसे इस जगह में ईएसजी फर्म बहुत ज्यादा, ईएसजी जो टर्म है ये बहुत ज्यादा हावी है। तो ईएसजी टर्म का फुल फॉर्म भी हमेशा याद रखिए दोस्तों। अभी एक एग्जाम में ईएस बैंक के ही एग्जाम में ईएसजी का फुल फॉर्म पूछा गया था, ठीक है, क्लियर है।
चलो दोस्तों, सिडबी ने एमएसएमई की कुल जनशक्ति की मांग को पूरा करने के लिए सिडबी क्लस्टर डेवलपमेंट फंड के तहत महाराष्ट्र सरकार को कितने रुपए के अनुदान को मंजूरी दी है? सिडबी यानी कि small industries development bank of India, जो 2 अप्रैल 1990 को आई थी, एस रमन जिसके हेड हैं, इन्होंने दोस्तों महाराष्ट्र गवर्नमेंट को पैसा दिया है। कितने का पैसा दिया, कितना पैसा दिया है दोस्तों? 600 करोड़ रुपए। तो क्यों दिया है आइए ये जानते हैं, क्यों दिया है दोस्तों आइए ये जानते हैं। तो यहां पे देखा जाए तो आईटीआई और पॉलिटेक्निक्स को डेवलप करने के लिए receive, revive and upgrade several ITI institutes and polytechnic institutes को यहां पे डेवलप करने के लिए vocational education and training under the department of skill employment entrepreneur innovation Maharashtra. तो दोस्तों अब समझ में आ गया किसके लिए यहाँ पे सिडबी ने महाराष्ट्र को पैसा दिया है। सिडबी क्लस्टर डेवलपमेंट फंड से 600 करोड़ रुपए का। महाराष्ट्र की बात करें दोस्तों तो मुंबई इसकी जो है कैपिटल है, जहां जियो ने अपना वर्ल्ड ट्रेड सेंटर ओपन किया बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में, और एलआईसी ने अपना डीजी जोन भी स्थापित किया। दोस्तों आयुष्मान भारत, अरे आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना में इन्होंने टॉप किया है महाराष्ट्र ने। महाराष्ट्र ने अभी दावोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम समिट में जो है एग्रीमेंट किया है तीस हजार करोड़ का कई कंपनियों के साथ। उद्धव ठाकरे जी यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, भगत सिंह कोश्यारी गवर्नर हैं। सीओपी 26 में महाराष्ट्र को अवार्ड मिलता है। दोस्तों मिशन कवच कुंडल, मिशन वात्सल्य योजना यहीं की योजना है। साइबर सेफ वीमेन इनिशिएटिव और शिव भोजन योजना यहाँ की है। महात्मा ज्योतिबा फूले जन आरोग्य योजना, मी अन्नपूर्णा योजना। कंट्रोल एस ने दोस्तों एशिया का सबसे बड़ा गैस इंसुलेटेड सब स्टेशन यहाँ पे ओपन किया है। आईटीआई और पॉलिटेक्निक्स को अपग्रेड करने के लिए सिडबी ने 600 करोड़ रुपए दिए हैं। ठीक है, अभी कुछ वेस्ट से जो है कि कुछ एनर्जी डेवलप किया है इन्होंने, है ना। और अभी एक इलेक्ट्रिक व्हीकल बस भी इन्होंने जो है चलाई थी, मतलब बनाई है सेल्फ वहाँ की ई के नाइन करके कुछ। तो बहुत ज़्यादा इन्वायरमेंट के लिए बहुत अच्छा अच्छा काम करे। अभी आपने देखा मैंग्रोव के इकोसिस्टम के लिए एप्पल के साथ इनका करार हुआ है। जलगांव बनाना को जीआई टैग मिला। जलगांव बनाना कहाँ एक्सपोर्ट हुआ था, ये क्वेश्चन भी अभी एग्जाम में आया था। एमएसएमई का भी एक लैब सिंधुदुर्ग में शुरू हुआ है। ठीक है, तो बिल्कुल यहाँ पे सही बात है। पुणे में दोस्तों जो है जीएमआईटी है, यहाँ पे शिवाजी की अभी गन मेटल की एक मूर्ति स्थापना हुई है। पुणे में जो है मेट्रो की भी शुरुआत की गई है। पुणे में दोस्तों सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है। पुणे में बैंक ऑफ महाराष्ट्र है।
पुणे में एक साइंस सिटी बन रही है राजीव गांधी जी के नाम से। दोस्तों ये इंडिया का पहला biosafety level three containment mobile laboratory Nashik में ओपन हुआ। नागपुर में गोरेवाला चिड़ियाघर का नाम बाबा साहेब अंबेडकर के नाम पे रखा गया। सलमान खान सलमान खान को यहाँ पे दोस्तों ब्रांड एम्बेसडर वैक्सीनेशन का बनाया गया। भारत का पहला urban pod Mumbai central railway station पे शुरू किया गया। कैंसर से प्रिवेंशन के लिए, अवेयरनेस के लिए होप एक्सप्रेस लॉन्च की गई। मुंबई में वाटर टैक्सी सेवा लॉन्च की गई। पुणे की यरवदा जेल में दोस्तों पर्सनल लोन दिया जा रहा है कैदियों को जीवला नाम से। भारत का पहला organic waste power electric vehicle charging station यहाँ पे शुरू किया गया है। ऑर्गेनिक वेस्ट से जो है पावर करके, रिसाइकिल करके इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग की जाएगी, ये व्यवस्था यहाँ पे की गई है। भाई आ, मानना पड़ेगा महाराष्ट्र जो है इन्वायरमेंट के लिए बहुत अच्छा काम कर रहा है। मंघर में जो है हनी विलेज बना है। पुणे में जो है स्टेडियम का नाम जो है आर्मी स्टेडियम का नाम नीरज चोपड़ा के नाम पे रखा गया है। सीडैक जो सुपर कंप्यूटर बनाता है वो भी पुणे में। वेरी गुड संगीता, तुम टाइम मैनेज कर ले रही हो हैं, क्या बात है, बहुत अच्छा। आरजे कह रहे हैं बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने फिशडम के साथ टाई अप किया है, वेरी गुड। सफेद कांदे को जीआई टैग मिला है अलीबाग के, very good. Equitas small finance bank banking partner है, वेरी गुड। आकाश ने बताया है, वेरी गुड। नेबफिड के हेड केवी कामत हैं, बिल्कुल। एनएससी के सीईओ विक्रम लिमय, चेंज नहीं हुए हैं विक्रम लिमय? चलो, रिदम ममानिया दस साल की वर्ली की बच्ची है जो कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी है। माउंट एवरेस्ट पे नहीं चढ़ी है, एवरेस्ट के साथ बेस कैंप तक पहुंची है, दस साल की बच्ची।
दोस्तों वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा अप्रैल में जारी 2022 के यंग ग्लोबल लीडर के नए वर्ग के साथ निम्नलिखित में से कौन से पॉइंट सही हैं? दोस्तों वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के हेड है क्लास स्वाब, 1971 में आई थी और कोलोन में इसका हेडक्वार्टर है, ये भी एग्जाम में आया था, लेकिन दावोस में इसकी मीटिंग हुई है 2020 के बाद, कोरोना के बाद पहली बार, जिसमें महाराष्ट्र ने भी खूब सारे इन्वेस्टमेंट बटोरे हैं। दोस्तों वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के यंग ग्लोबल लीडर अवार्ड की बात हो रही है। यूक्रेन के vice prime minister Mykhailo Fedorov को जो है यहाँ पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में यंग ग्लोबल लीडर का अवार्ड मिला। इस लिस्ट में दोस्तों सात इंडियंस थे जो कि वर्ल्ड योगल, अ, युंग, यंग ग्लोबल लीडर अवार्ड में थे। आम आदमी पार्टी के राघव चड्ढा और एडलवाइस म्यूचुअल फंड के सीईओ राधिका गुप्ता, ये दोनों लोग भी इस लिस्ट में थी। ठीक है, तो ये जो है पॉइंट तीनों सही हैं, तीनों पॉइंट सही हैं दोस्तों। तो मुझे तो लग रहा है ये राघव चड्ढा हैं, ये राधिका गुप्ता हैं। एक आंख से आपको देख रही हैं, एक आंख से हमको देख रही हैं। ठीक है दोस्तों, अभी टाइम्स मैगजीन ने हंड्रेड इन्फ्लुएंशियल लोगों को चुना, जिसमें कि एक, अ, खुर्रम साहब थे और एक कोई कुणाल साहब थे और एक अदानी साहब थे, गौतम अदानी साहब थे। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गई। Global health award Gopal Krishna को आज मिला है, वेरी गुड। दोस्तों मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई की अध्यक्षता में कन्या कर्नाटक राज्य मंत्रिमंडल ने निर्माणाधीन शिवमोग्गा एयरपोर्ट का नाम किसके नाम पर रखने को मंजूरी दी है? दोस्तों कर्नाटक के बेंगलुरु में एक तो आपका वो वाला एयरपोर्ट है, अरे क्या नाम है उसका जो बेंगलोर के संस्थापक थे, देखो मुझे नाम ही नहीं याद आ रहा है, ये तबीयत आज सही नहीं लग रही है, लग रहा है। देखो बेंगलोर केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट देख रहे हो, मुझे लग रहा है फीवर चढ़ रहा है। केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट एक है और दूसरा एयरपोर्ट है दोस्तों एक और बन रहा है बेंगलोर में ही, जो कि अभी मुख्यमंत्री थे पिछले साल तक बी एस येदियुरप्पा साहब कर्नाटक के, इनकी जगह जो है बसवराज बोम्मई आए हैं। तो दोस्तों ये जो है बन गए हैं यहाँ पे, इनके नाम से एयरपोर्ट बन रहा है बी एस येदियुरप्पा साहब के नाम से।
ठीक है, तो बेंगलोर के बाहरी इलाके सोगने में इसका जो है निर्माण किया जा रहा है। इसकी अनुमानित लागत तीन सौ चौरासी करोड़ रुपए है। ठीक है, उड़ान योजना के तहत दोस्तों यहाँ पे एयरपोर्ट बन रहा है। उड़ान योजना के तहत 2025 तक 220 एयरपोर्ट बनाने का लक्ष्य है। 220 एयरपोर्ट दोस्तों बनाया जाएगा और बन भी जाएगा, सारे काम चल रहे हैं। उड़ान योजना के तहत सबसे ज्यादा एयरपोर्ट यूपी में है, सबसे ज्यादा उड़ान भी यूपी भरता है। यूपी दोस्तों सब्जियों के प्रोडक्शन में नंबर वन पे है, फ्रूट के प्रोडक्शन में आंध्र प्रदेश है। घरेलू टूरिस्ट में यूपी नंबर वन पे, फॉरेन टूरिस्ट में तमिलनाडु नंबर वन पे है। सोलर पावर में राजस्थान नंबर वन पे है, रिन्यूएबल एनर्जी में तमिलनाडु नंबर वन पे है। तो दोस्तों किस राज्य के स्वास्थ्य और चिकित्सा शिक्षा मंत्री के सुधाकर ने हाल ही में निमोनिया को सफलतापूर्वक बेअसर करने के लिए सांस अभियान शुरू किया है? सांस अभियान, सांस का फुल फॉर्म है social awareness and action to neutralise pneumonia successfully. दोस्तों निमोनिया की स्पेलिंग पी से शुरू होती है और इसीलिए न्यूमोकोकल वैक्सीन, जो निमोनिया की वैक्सीन बनाई थी, वो एक संस्था है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, जिसके सीईओ हैं अदार पूनावाला, इन्होंने बनाई थी। अदार पूनावाला के फादर साइरस पूनावाला को लोकमान्य तिलक अवार्ड मिला था, दुनिया के सबसे अमीर आदमी है वो। निमोनिया की वैक्सीन इन्होंने बनाई सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने। अब नाम है न्यूमोकोकल वैक्सीन, लेकिन लिखा जाता है पीसीवी, क्योंकि निमोनिया की स्पेलिंग पी से शुरू होती है। खैर, सांस अभियान जो है दोस्तों ये कर्नाटक में शुरू किया गया और कोरोना में जो डेथ के सिम्टम आते थे, जो तबीयत खराब के, वो निमोनिया के ही सिम्टम आते थे। फेफड़े को ही वो जाम करता था, लंग्स को ही वो जो है पूरा कंजेस्ट कर देता था। दोस्तों अगर हम लोग बात करें कर्नाटक की, तो कर्नाटक की अगर बात की जाए तो इसकी कैपिटल बेंगलुरु है, जो ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स में भारत में टॉप पर है, दस लाख से अधिक की आबादी में, दस लाख से कम की आबादी में शिमला है, जो सिलिकॉन वैली भी है, हाईटेक सिटी भी है, फास्टेस्ट ग्रोइंग हाईटेक सिटी है दोस्तों। बसवराज बोम्मई मुख्यमंत्री हैं, थावरचंद गहलोत गवर्नर है। थावरचंद गहलोत मंत्री थे अभी तक, संसदीय कार्य मंत्री भारत सरकार में, अब इनको रिटायरमेंट दे दिया गया। एनिमल वेलफेयर वॉर रूम, अवलोकन सॉफ्टवेयर, दिशांक ऐप, ये सारी चीजें यहाँ पे हैं। भारत का पहला first ever digital water data bank aqua aquarium, Khelo India university game दोस्तों जैन यूनिवर्सिटी में शुरू हुआ है। केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट दोस्तों यहाँ पे है, जैन यूनिवर्सिटी ही जीता भी है, बीस सात पांच, बीस गोल्ड जीता है, सात सिल्वर जीता है, पांच ब्रॉन्ज, यानी कि टोटल बत्तीस मेडल जीता है दोस्तों इसने।
केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट को दोस्तों सेंटर ऑफ एक्सीलेंस अवार्ड मिला है। अभी विंग्स इंडिया जो प्रोग्राम हुआ था जिसमें कि इन्वायरमेंट वाला अवार्ड मुंबई वाले एयरपोर्ट को मिला, छत्रपति शिवाजी महाराज को। कोविड नाइन्टीन चैंपियन अवार्ड मिला था कोचीन एयरपोर्ट केरल को। तो केम्पेगौड़ा को दो अवार्ड मिले थे, बेस्ट एयरपोर्ट का भी अवार्ड मिला था उसमें। दोस्तों जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति है 2020 वाली, वो भी दोस्तों सबसे पहले इंप्लीमेंट जो है कर्नाटक ने ही किया। और ई रूपी की जो प्रीपेड वाउचर स्कीम आई थी जिसमें कि एक लाख रुपए इसकी लिमिट कर दी गई है पर प्रीपेड वाउचर की, ये स्कीम भी सबसे पहले, ये फैसिलिटी भी सबसे पहले कर्नाटक ने ही इंप्लीमेंट किया। तो दोस्तों के कस्तूरी रंगन साहब के द्वारा 1986 की शिक्षा नीति को बदल दिया गया, जिसमें कि टेन प्लस टू की जगह अब five plus three plus three plus four जो है इंप्लीमेंट किया जाता है। ठीक है। और अब दोस्तों इसमें तीन लैंग्वेज मैंडेटरी किए गए हैं, दो जिसमें से नेटिव लैंग्वेज और एक फॉरेन लैंग्वेज। तो दोस्तों जिसमें से आपकी शुरू की पांच क्लास तक की पढ़ाई, नर्सरी, यूकेजी, एलकेजी, वन और टू, ये जो है मदर लैंग्वेज में होगी, यानी उड़िया बच्चा है तो उड़ी, उड़िया में होगी, हिंदी इंग्लिश में नहीं होगी। उसके बाद दोस्तों उसको जो है तीन लैंग्वेज धीरे धीरे सिखाया जाएगा, एक विदेशी लैंग्वेज, दो भारतीय लैंग्वेज। इसके बाद दोस्तों छः सात आठ में उसको कोई स्किल डेवलप किया जाएगा ताकि वो कागजी डिग्री होल्डर ना बने। इसके बाद नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ, यहाँ सिक्स सेवन एट के बाद कोडिंग सिखाना शुरू कर दिया जाएगा, ऐप डेवलपमेंट वाला। इसके बाद यहाँ डेटा साइंस सिखाना शुरू किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों ग्रेजुएशन में जो है कभी भी एंट्री करो कभी भी एग्जिट करो, पहले साल अगर आप पढ़ के निकले तो आप जो है सर्टिफिकेट लेके जाओ, दूसरे साल पढ़ के निकले तो डिप्लोमा लेके जाओ, है ना, और तीसरे साल में डिग्री लेके जाओ, और अगर चौथे साल पढ़ के निकले तो भाई साहब रिसर्च विथ डिग्री लेके जाओ। कभी भी आओ कभी भी जाओ, आपका जो है साल खराब नहीं होगा। ये नहीं कि सेकंड ईयर के बाद पढ़ाई छूट गई तो फिर से तीन साल अब बैठ के ग्रेजुएशन ही कर रहे हैं। इसके बाद दोस्तों ये जो साइंस, मैथ और कॉमर्स वाला जो चाचा जी के कहने पे साइंस ले लेता था आदमी, फूफा जी के कहने पे डॉक्टर बन रहा है, मामा जी के कहने पे इंजीनियर बन रहा है, पड़ोसी के कहने पे जो है कि उसने कॉमर्स का स्टूडेंट साइंस ले लिया, ये सब चक्कर ही खत्म।
मेजर और माइनर सब्जेक्ट रहेगा। आप मेजर में हो ले लो, अगर आप साइंस, तो ऐसा नहीं कि साइंस लेने के बाद आप वापस नहीं लौट सकते, या आर्ट लेने के बाद अब आप वापस नहीं लौट सकते। आपका मन है तो आप आर्ट को मेजर में रखो, साइंस को माइनर में रखो। आपका मन है साइंस को मेजर में रखो, कॉमर्स को माइनर में रखो। आपका जो मन है वो करो, किसी को भी मेजर से माइनर बना लो, माइनर से मेजर बना लो, ये चीज है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों भारत का पहला ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव इन्होंने शुरू किया। भारत की पहली ये जो स्टेट है जिसने एक परसेंट का आरक्षण दिया है ट्रांसजेंडर्स को, ये सारी काम जो है कर्नाटक ने किए। ठीक है, आप लोग का भी पढ़ लेते हैं। संजू ने कहा Anshi national park, Anshi national park, Bannerghatta national park, Bandipur national park, बहुत सारे नेशनल पार्क हैं। मंदारिन को इसमें नहीं लिया गया है, बिल्कुल सही बात है। यूनिवर्सिटी गेम का सेकेंड एडिशन यहाँ पे हुआ है, जो जैन यूनिवर्सिटी ने जीता है, उसका वीरा मस्कट है, धाकड़ मस्कट है यूथ गेम का जो हरियाणा में हो रहा है। जैन यूनिवर्सिटी ने यहाँ पे जीता है, बिल्कुल सही बात है। हाँ, आरबीआई इनोवेशन हब का उद्घाटन बेंगलोर में किया गया है, रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का, और इसके हेड क्रिस गोपाल कृष्णन है और सीईओ हैं राजेश बंसल और सीटीओ हैं अमित सक्सेना। वेरी गुड शिवानी, बहुत अच्छा। कर्नाटक के ही मैसूर में वर्ण वर्णिका नाम से इंक प्रोसेसिंग यूनिट शुरू हुआ है और लर्निंग डेवलपमेंट सेंटर ओपन हुआ है। भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड के अंदर मैसूर और सालबोनी वाले प्रेस आते हैं। बीआरबी एनएमपीएल का भी हेडक्वार्टर बेंगलुरु में ही है। बेंगलुरु में ही दोस्तों इसरो का भी हेडक्वार्टर है, टेस्ला का भी है, एनएसआईएल का भी है, Unacademy का भी है। जो सॉफ्टवेयर वाली कंपनियाँ हैं उनका भी जो है इन्फोसिस, इन्फोसिस जितनी कंपनियाँ सबका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में ही है। ऐसे ही थोड़ी इसको सिलिकॉन वैली कहते हैं। दोस्तों first conference of incredible India international cruise conference will be held in dot dot dot. Atulya Bharat अंतर्राष्ट्रीय क्रूज सम्मेलन 2022 का पहला सम्मेलन कहां पर आयोजित किया जाएगा? तो दोस्तों ये मुंबई में आयोजित किया जाएगा। कहां पर? मुंबई में आयोजित किया जाएगा। एक बहुत बड़ा क्रूज वाला जो टर्मिनल भी बन रहा है दोस्तों, याद रखिएगा मुंबई में ही बन रहा है। जो पोर्ट और शिपिंग मंत्री हैं दोस्तों वो हैं आपके सर्बानंद सोनोवाल, ये आयुष मंत्री भी हैं। ठीक है, दोस्तों, निम्नलिखित में से किस भारतीय क्रिकेटर को विजडन क्रिकेटर एल्मेनेक के five cricketer of the year में चुना गया है? दोस्तों, विजडन को जो है क्रिकेट का बाइबल कहा जाता है। तो विजडन में अगर नाम किसी का आता है तो अपने आप को क्रिकेटर सम्मानित महसूस करता है। तो दोस्तों, जसप्रीत बुमराह और रोहित शर्मा, ये दो लोग विजडन के five cricketer of the year में चुने गए। रोहित शर्मा का नाम तो आपको याद होगा, लेकिन जसप्रीत बुमराह का नाम आप लोग यहाँ पे लिख लीजिए, बूम बूम बुमराह, ठीक है। बाकी लोग हैं एल्मेनैक रॉबिन्सन, इंग्लैंड के fast bowler, Dan Van South Africa women's player है, डेवॉन कॉनवे न्यूजीलैंड के ओपनर है, ठीक है। दोस्तों, प्रसार भारती ने ब्रॉडकास्टिंग के क्षेत्र में सहयोग के लिए किस देश के आरटीए से समझौता किया है? दोस्तों, प्रसार भारती कई देशों के साथ समझौता कर चुकी है, इजराइल, ऑस्ट्रेलिया और अब अर्जेंटीना की कंपनी के साथ भी समझौता कर रही है। प्रसार भारती ब्रॉडकास्टिंग कंपनी है हमारी यहाँ की दोस्तों, और प्रसार भारती के हेड हैं शशि शेखर वेम्पति। ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन जो दुनिया में है उसमें भी है। जैसे अभी नरिंदर बत्रा जी हमारे भारतीय ओलंपिक संघ के हेड थे और वो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी में भी मेंबर थे और एफआईएच में भी हेडक्वार्टर हेड थे। Federation of international hockey Lausanne Switzerland में हेड थे, जो इंटरनेशनल संस्था है। अब इन्होंने भारतीय ओलंपिक संघ से इस्तीफा दे दिया, बोले कि सेकंड टर्म हम नहीं करेंगे, ये टर्म कंप्लीट हमारा काम कर, सेकंड टर्म लेने के वो इच्छुक नहीं है, ठीक है। दोस्तों, एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड ने घोषणा की है कि भीम यूपीआई नियो पे टर्मिनलों पर चालू हो गया है। नियो पे किस देश के बैंक की भुगतान सहायक कंपनी है? Neo Pay is the payment subsidiary of which country's bank? दोस्तों, एनआईपीएल जो है ये अप्रैल 2020 में आई थी और दोस्तों एनबीबीएल जो है ये अप्रैल 2021 में आई थी। ये दोनों कंपनी एनपीसीआई की सब्सिडियरी है, इसीलिए इन दोनों में एन का मतलब नेशनल नहीं है, एनपीसीआई ही है। यहाँ पे एन का मतलब नेशनल है, लेकिन इन दोनों एन का मतलब एनपीसीआई है। दोस्तों, ये अप्रैल 2021 में आई थी और इसके हेड जो हैं वो हैं आपकी नुपुर चतुर्वेदी, जो कि एनपीसीआई भारत बिल लिमिटेड है, इसकी हेड है नुपुर चतुर्वेदी, ठीक है। और एनआईपीएल की जो है अप्रैल 2020 में इसकी स्थापना हुई थी एनआईपीएल की, ठीक है।
और इसके हेड है रितेश, रितेश शुक्ला शायद नाम है, ठीक है। समझ गए, समझ गए कि नहीं समझ गए? ओके, ये दोनों सब्सिडरी एनपीसीआई सन 2008 में आई थी, ये आरबीआई और आईबीए ने मिलकर शुरू किया था इसको, और इसके हेड हैं दिलीप आसबे। दिलीप आसबे। जितने भी रिवॉल्यूशन है वो इन्होंने ही किए हैं, चाहे यूपीआई हो, चाहे अभी आपने पढ़ा आ, भारत बिल, चाहे आपने पढ़ा हो सीटीएस, चाहे आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम, कुछ भी आपने पढ़ा, चाहे आपने फास्टैग की सेवा पढ़ी हो, है ना, चाहे आपने अभी ई रूपी पढ़ा कि ये कर्नाटक ने पहला इंप्लीमेंट किया था, कुछ भी यूपीआई लाइट, यूपीआई 123 पे सब कुछ एनपीसीआई के द्वारा ही डेवलप किया जाता है। दोस्तों यूपीआई जो है धीरे धीरे कई देशों में इंप्लीमेंट होते जा रहा है। यूपीआई और रुपे, यूपीआई और रुपे दोस्तों सऊदी अरब में हो गया, यूएई में हो गया, सिंगापुर में हो गया, भूटान में हो गया, नेपाल में हो गया। शायद सऊदी में नहीं हुआ है, लेकिन नेपाल में, सिंगापुर में, यूएई में, इन सब जगह तो रुपए और यूपीआई दोनों हो चुका है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गया। रुपए कब आया था? रुपए आया था, अब इसमें बड़ा तुम लोग ने कंफ्यूज किया हुआ है, छोड़ो नहीं बताऊंगा मैं। एनपीसीआई का हेडक्वार्टर दोस्तों मुंबई में है। भारतीय रिजर्व बैंक ने एनबीएफसी और प्राथमिक शहर शहरी सहकारी बैंकों के बड़े उधारकर्ताओं के लिए लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर पर गाइडलाइंस का विस्तार किया है। लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर कितने अंक का होता है? क्योंकि मालूम है, मैं कहूंगा कि 2013 में, तो तुम कहोगे सर 2010 में, कोई कहेगा 2011 में, कोई कहेगा 2014 में, कोई कहेगा 2012 में। तो ये सब याद ही मत रखो जो कंफ्यूज करता है, क्योंकि आप ही लोग कंफ्यूज करते हैं एक दूसरे को, तो इसलिए सब चीजों पे चर्चा ही मत करो। आप लोग जानबूझ के यही क्वेश्चन बार बार पूछते हो कि तो चार दस लोग और कंफ्यूज हो जाए। तो दोस्तों जो है आरबीआई और एनबीएफसी और प्राथमिक शहरी सहकारी बैंकों में जो बड़े उधार करता है, अभी तक लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर केवल फंड ट्रांसफर पर यूज होता था। फंड ट्रांसफर जो बड़े बड़े फंड ट्रांसफर होते थे उसमें लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर यूज होता था, लेकिन अब जो है लोन पर भी जो बड़े बोरोवर्स हैं उनको भी लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर जो है अपना बनवाना पड़ेगा।
तो दोस्तों एल ई आई कितने डिजिट का होता है? ये ट्वेंटी डिजिट का होता है, बीस डिजिट का होता है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो दोस्तों इसको जो है पांच करोड़ से ऊपर के जितने लोन हैं उस पर एल आई कोड प्राप्त करने की आवश्यकता होगी। कंपनियों को होगी दोस्तों, पर्सनल लोगों को नहीं होगी। एंटिटी का मतलब होता है संस्था, संस्था। तो लो, व्यक्तिगत लोन के लिए नहीं है ये, ये नॉन इंडिविजुअल बोरोवर्स के लिए। ये क्या है? नॉन इंडिविजुअल बोरोवर्स के लिए। बात समझ में आ गई? क्लियर है? पहले 50 करोड़ से ऊपर के फंड ट्रांसफर पे ये होता था, अब ये 5 करोड़ से ऊपर के लोन पर भी होगा। तो 5 और 50 याद कर लो, 5 करोड़ से ऊपर के लोन पर और 50 करोड़ से ऊपर के फंड ट्रांसफर पर, ठीक है। अब इसको भी इन्होंने फेज्ड मैनर में किया है कि अभी जो है बड़े वाले का पहले ले लो, 25 करोड़ से ऊपर वाले 30 अप्रैल 2023 तक दे दें, फिर 25 करोड़ से 10 करोड़ वाले जो है ये 25 अप्रैल 2024 तक दे दें, फिर 5 करोड़ से 10 करोड़ वाले 30 अप्रैल 2025 तक दे दें। तो तीन फेज में क्या, सबसे पहले बड़े वालों को पकड़ो, पहले वेल मछली को पकड़ो, फिर शार्क मछली को पकड़ो, फिर छोटी मछली को पकड़ो। तो इस तरीके से आरबीआई का ये नया नियम आया है, याद रखेंगे। ओके, तो 7 बजे दोस्तों ऐसे ही बैंकिंग कॉन्सेप्ट पर चर्चा हो रही है। जो है बैंकिंग कॉन्सेप्ट की, बैंकिंग अवेयरनेस की जीरो वाली क्लास, एकदम बेसिक क्लास, लेकिन केवल इंपॉर्टेंट current affairs, ये नहीं कि सारी चीजें, केवल इंपॉर्टेंट current affairs पे मैंने क्लास जो है 7 बजे से लाइव क्लास ले रहा हूं, जहां आपके ज्यादा से ज्यादा डाउट्स क्लियर करता हूं, आपके पढ़ाई बताए हुए टॉपिक्स को डिस्कस किया जाता है। तो 7 बजे प्लस Subscription वाले जरूर हाजिर हो जाया करें अगर आपको तबीयत से तैयारी करनी है, टाइम है और एकदम बेसिक से पढ़ना है और एकदम खोद खोद के पढ़ना है सर को कि भैया सर ये भी बताइए, सर ये भी बताइए, सर ये भी, तो सर वो भी बताएंगे एकदम। उसके लिए 7 बजे से 9 बजे तक का टाइम रिजर्व रखा गया है आपके लिए। 7 बजे से 9 बजे तक जितना कॉन्सेप्ट आपको सीखना है एकदम आइए और कॉन्सेप्ट सीखिए। कल एनबीएफसी का पोस्टमार्टम हुआ है खाली और कोऑपरेटिव बैंक का पोस्टमार्टम हुआ है। बात समझ में आ रही है? चलिए दोस्तों, यूनाइटेड तो सब लोग इनरोल कर लो अपने आप को, जितने भी Subscription वाले हैं प्लस वाले, अपने आप को इनरोल कर लीजिए गेम चेंजर बैच में। उसका लिंक मैंने दिया भी हुआ है, ठीक है, अभी मैं फिर भेज दूंगा उसका लिंक, कल मैंने भेजा था कल शाम को 7 बजे। दोस्तों यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का जो हेडक्वार्टर है वो है नैरोबी केन्या में।
और इन्वायरमेंट डे पाँच जून को मनाया भी जाता है, तो इसका भी थीम ही बहुत पूछता है, ठीक है। जैसे अभी जो है मनाया गया था आपका क्या कहते हैं वाटर डे, उसका थीम पूछा था। सात अप्रैल को मनाया गया था वर्ल्ड हेल्थ डे, उसका थीम पूछा था। बाईस मार्च को वाटर डे, उसका थीम पूछा था। तो दोस्तों ऐसे ही यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने विद्युत मोहन जी को champion of the earth award दिया था, मोदी जी को दिया था, कोचीन एयरपोर्ट को दिया था, क्योंकि लोग सोलर पावर के लिए काम कर रहे थे। विद्युत मोहन जी पराली को जला करके चारकोल में कन्वर्ट कर रहे थे। लेकिन एक इन्वायरमेंटलिस्ट ऐसा है जिसने पूरा जीवन इसी को दिया है इन्वायरमेंट को, इसलिए इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट कैटेगरी में अवार्ड दिया जा रहा है। इन्होंने ब्रिटेन के महारानी के लड़के के साथ मिलके, प्रिंस विलियम्स के साथ मिलकर के एक इन्वायरमेंट का नोबेल या इन्वायरमेंट का ऑस्कर कहे जाने वाले अर्थ शॉर्ट प्राइज को भी शुरू किया। अर्थ शॉर्ट प्राइज पहला जो है वो आपके विद्युत मोहन जी को वो भी अवार्ड भी मिला, इन्होंने भी दिया। इन्वायरमेंट प्रोग्राम ने champion of the earth award, young champion of the earth award, उनकी कंपनी थी जो है टेकाचार, जिसने चारकोल पराली में आ, को चारकोल में बदला। और इन्होंने भी दोस्तों विद्युत मोहन को अवार्ड दिया था अर्थ शॉर्ट प्राइज, जो कि ब्रिटेन के राज परिवार द्वारा दिया जा रहा है। पाँच लोगों को पहला अर्थ शॉर्ट प्राइज दिया गया, जिसमें विद्युत मोहन जी भी थे। तो दोस्तों डेविड एटनबरो इसका आंसर होगा। इसका आंसर होगा इन्वायरमेंट के क्षेत्र में life time achievement award David Attenborough को दिया गया। डेविड एटनबरो से याद आता है मुझे कि रिचर्ड एटनबरो ने गांधी मूवी बनाई थी जो ऑस्कर के लिए गई थी, जिसमें कि भानु अथैया को पहली भारतीय थी जिनको ऑस्कर अवार्ड मिला। ये Static GK का क्वेश्चन ले लो। रिचर्ड एटनबरो ने एक मूवी बनाई थी गांधी नाम से। जब हम लोग बहुत छोटे थे तो दो अक्टूबर को दूरदर्शन ही चलता था हम लोग के यहाँ, तो केवल गांधी पिक्चर ही दिखाई जाती थी। और वो जो है रिचर्ड एटनबरो ने बनाई थी और ऑस्कर अवार्ड जीती थी वो, जिसमें कॉस्ट्यूम डिजाइनर भानु अथैया को ऑस्कर अवार्ड मिला था। पहली भारतीय जिनको ऑस्कर अवार्ड मिला था भानु अथैया। जैसे गांधी जी का कॉस्ट्यूम हो, चाहे अंग्रेजों का कॉस्ट्यूम हो, आज़ादी के जो फ्रीडम फाइटर है उनका कॉस्ट्यूम हो, बड़ा अच्छे से डिजाइन किया गया था। ठीक है, तो कितनी बढ़िया स्टैटिक जानकारी हमने आपको दी है एक पेज पे, विद्युत मोहन से लेके। और आपको बता दें कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस बनाने के लिए मोदी जी को champion of the earth award दिया गया था और उनके साथ दिया गया था फ्रांस के राष्ट्रपति को, क्योंकि सीओपी 21 का जो पेरिस जलवायु सम्मेलन हुआ था, फ्रांस के राष्ट्रपति थे उस समय शायद फ्रांसिस होलांदे, उनको उन्होंने इस पहल पे जो है मोदी जी के आगे बढ़वाया और इंटरनेशनल सोलर अलायंस बना। गुड़गांव में हेडक्वार्टर है, आज अजय माथुर हेड, भारत अध्यक्ष है, 105वां मेंबर नेपाल है। तो फ्रांसिस होलांदे को भी मिला था और इनको भी मिला था। दोस्तों निम्नलिखित में से किस देश के राष्ट्रपति ने हाल ही में John F Kennedy courage award जीता है? करेज जिसके अंदर है, हौसला जिसके अंदर है, भाई साहब जो रशिया के आगे भी नहीं झुका, जो देश छोड़ के नहीं भागा, जो अपने लोगों के साथ जुटा रहा और उसके लोग भी उसके साथ जुटे रहे, और भाई साहब रशिया आज तक युद्ध ही लड़ रहा है वहां पे। तो ये यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की है जिन्होंने John F Kennedy courage award मिला है। यूक्रेन में दोस्तों चेरनोबिल न्यूक्लियर पावर प्लांट भी है, जहां 1986 में एक धमाका हुआ था 26 अप्रैल को ना, और जिसे में कि सवा लाख लोग मारे गए थे न्यूक्लियर रिएक्टर में दोस्तों लीकेज की वजह से। यूक्रेन की जो कैपिटल है कीव है और हरवीनिया यहाँ की करेंसी है दोस्तों। यूक्रेन यूएसएसआर का पार्ट हुआ करता था 1991 के पहले। यूएसएसआर 15 देशों का संगठन था, यूनियन सोवियत जो है इसे कहा जाता था रशिया। नेवल बेस कोच्चि स्थित naval institute of educational and training technology ने निर्देशात्मक नेतृत्व और शैक्षिक मनोविज्ञान और प्रबंधन के क्षेत्र में सहयोग और सर्वोत्तम प्रथाओं के आदान प्रदान के लिए किस संस्थान के साथ टाई अप किया है? तो नेवल इंस्टीट्यूट ने दोस्तों किसके साथ टाई अप किया है? नेवल बेस कोच्चि में ये नेवल इंस्टीट्यूट है, इसने किसके साथ टाई अप किया है दोस्तों? तो आईआईएम कोझिकोड के साथ टाई अप किया है। नेवल बेस जो है दोस्तों ये नेवी इंस्टीट्यूट है, नेवल इंस्टीट्यूट है कोच्चि में, इसने जो है आईआईएम कोझिकोड के साथ टाई अप किया है ताकि उनके लोगों को जो है बेस्ट ट्रेनिंग मिल सके in the field of instructional leadership, educational psychology और मैनेजमेंट के क्षेत्र में। दोस्तों every year world book and copyright day कब मनाया जाता है? हर साल विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो वर्ल्ड बुक और कॉपीराइट डे जो है दोस्तों ये 23 अप्रैल को मनाया जाता है, 23 अप्रैल को मनाया जाता है। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा।
दोस्तों, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस हर साल किस तिथि को मनाया जाता है? On which date national Panchayati Raj Diwas किस दिन मनाया जाता है? तो ये 24 अप्रैल को मनाया जाता है। दोस्तों 24 मार्च को टीबी डे मनाया जाता है और 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, पंचायती राज उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू हुआ और इसी दिन स्वामित्व योजना की शुरुआत की गई। पिछले साल स्वामित्व योजना में प्रॉपर्टी कार्ड भी बांटा गया, ठीक है। तो दोस्तों तिहत्तरवां संशोधन इसे कहा जाता है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है। पूछा जाता है कि भाई जो पंचायती राज दिवस आया, पंचायती राज जो 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू हुआ, तो दोस्तों ये संविधान का कौन सा संशोधन था? तो ये तिहत्तरवां संशोधन था, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट था, ठीक है। सबसे पहली बार शायद राजस्थान ने इसको जो है लागू किया था, सबसे पहली बार राजस्थान ने लागू किया था। बुक कैपिटल मेक्सिको की ग्वाडलजारा को बनाया गया, बिल्कुल सही जवाब है, बलवंत राय कमेटी के द्वारा, बिल्कुल सही, पंचायती राज बलवंत राय कमेटी के द्वारा। तो दोस्तों 23 अप्रैल को हम लोग ने मनाया वर्ल्ड बुक डे और 23 मार्च को हम लोग शहीद आजम भगत सिंह का शहादत दिवस भी मनाते हैं। 23 मार्च 1931 को ऑपरेशन ट्रोजन हॉर्स के तहत उन्हें एक दिन पहले ही फांसी दे दी गई थी। तो दोस्तों बुक पेरिस बुक फेस्टिवल मनाया जा रहा है, जहां पे गेस्ट ऑफ ऑनर का खिताब जो सम्मान है वो भारत को दिया गया है। पेरिस बुक फेस्टिवल में हो चाहे कांस फिल्म फेस्टिवल में हो, भारत को गेस्ट ऑफ ऑनर का खिताब दिया गया है। समझ गए? तो दोस्तों जब तक हम बाय नहीं बोले तब तक आप लोग बाय मत बोला करिए, जब मैं बाय बोल दूं तब आपका बाय होना चाहिए, ठीक है। चलो okay, bye bye, take care, खुश रहिए। सर पंजाब के नायब तहसीलदार के एग्जाम पे ये वाला क्वेश्चन आया था सर, कौन सा, कौन सा क्वेश्चन? तो थैंक यू सो मच, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। Bye bye, take care, God bless you all. Panchayati Raj वाला, अच्छा बस पंचायती राज वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी Static GK में है पंचायती राज से क्वेश्चन आता है, क्योंकि ये एक लोकतंत्र की व्यवस्था थी जो गांव लेवल की व्यवस्था थी। ऐसे लोकसभा जो है ये केंद्र लेवल की व्यवस्था है, राज्य ये जो विधानसभा ये राज्य लेवल की व्यवस्था है, ऐसे ही पंचायती राज व्यवस्था जो है वो विलेज लेवल की व्यवस्था है। ये आना चाहिए था, ये बहुत लेट में आया है, तो इसलिए ये एग्जाम में पूछा जाता है कितना लेट में आया, तो किस अमेंडमेंट में आया, किस ईयर में आया, किस कमेटी के रिकमेंडेशन पे आया, किस स्टेट ने पहली बार लागू किया, ये सब आता है। 24 अप्रैल को आया, ये सब आता है। बाय। हाँ, 7 बजे सब लोग आ जाइएगा, इनरोल कर लीजिए, अभी मैं लिंक भेज रहा हूँ प्लस Subscription. फिर रात को 10 बजे फाइनेंशियल करंट अफेयर की क्लास में रैपिड फायर रहेगा। Okay, bye bye.